मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर नजर रखें।
कश्मीर लद्दाख पर वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का असर, कई राज्यों में बारिश, जाने दिल्ली यूपी का मौसम। आपको बता दें, उत्तर भारत के कई इलाकों में मौसम शुष्क बना हुआ है। दिल्ली और इसके आसपास के क्षेत्रों में तापमान में बढ़त दर्ज हो रही है। वहीं उत्तर प्रदेश और बिहार के कई इलाकों में सुबह के समय अभी भी हल्की कोहरा देखने को मिल रहा है। गुजरात और राजस्थान में शुष्क हवाएं जारी हैं। इसके अलावा दक्षिण के कुछ राज्यों में बारिश का सिलसिला लगातार देखने को मिल रहा है। मौसम पूर्वानुमान एजेंसी स्काईमेट के मुताबिक जम्मू कश्मीर और उससे सटे लद्दाख के हिस्सों पर पश्चिमी विक्षोभ का असर देखा जा रहा है। वहीं एक नया विक्षोभ पश्चिमी यानी कि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस पाँच फरवरी की रात तक पश्चिमी हिमालय तक पहुंच जाएगा। गुजरात के अधिकांश हिस्सों में अधिकतम तापमान 30 डिग्री को पार कर गया है। अधिकांश स्थानों पर न्यूनतम तापमान भी अब दो अंकों में है। गुजरात के एक दो इलाकों में न्यूनतम तापमान एक अंक के दर्ज में किया गया जा रहा है। इन इलाकों में बारिश के आसार। इसके अलावा पश्चिमी हिमाचल, सिक्किम, पूर्वी असम और अरुणाचल प्रदेश के ऊपरी इलाकों में हल्की बारिश हो सकती है। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के दक्षिणी हिस्सों, दक्षिण तमिलनाडु, दक्षिण केरल और लक्षद्वीप में हल्की से मध्यम बारिश की उम्मीद है। वहीं देश के उत्तर पश्चिमी, मध्य और पूर्वी भागों में न्यूनतम और अधिकतम तापमान में मामूली वृद्धि हो सकती है। अगले दो दिनों में बदलेगा मौसम, कोहरा और शीतलहर से हो जाएं सावधान। फिर बदल चुका है मौसम। मौसम विभाग ने बताया है कि अगले दो दिनों तक मौसम साफ रहेगा। न्यूनतम तापमान में भी गिरावट देखने को मिल सकती है। इसके बाद सात और आठ फरवरी को फिर से पश्चिमी विक्षोभ प्रदेश में सक्रिय हो गया है। इसके कारण कई जगह कोहरा और शीतलहर का असर फिर से आगे देखने को मिल सकता है। प्रदेश में तापमान पर इसका प्रभाव देखने को मिल सकता है। मिलते हैं इसी प्रकार की अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।